अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में capital smart city में जो मेन Overseas East ब्लॉक है, जो capital smart city का सबसे पहले लॉन्च होने वाला ब्लॉक है, उसके एक्सेस पॉइंट्स के हवाले से बताऊंगा। अगर आप chakri road से कम्यूट करते हैं, जो Access Road 1 है उसके हवाले से, सेकंड इज़ अगर आप 400ft road से कम्यूट करते हैं, यानी कि मेन इंटरचेंज से कम्यूट करते हैं, उसके रास्ते के हवाले से बताऊँगा। और नंबर थ्री कि जिन मेंबर्स के plot overseas prime one sector H में है या सेक्टर जी में है, उनके हवाले से भी वीडियो अपडेटेड है कि इस वक्त साइट पर डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as of third week of September 2023। अगर हम बात करें साइट की डेवलपमेंट के हवाले से, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेन गेट से। Capital smart city का जो chakri road पे एक्सेस वन रोड पे गेट बनना है, उसमें बेसिक जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो किया गया है, लेकिन अभी फॉर the time being जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही थी, साइट पे गेट पे कोई एक्टिविटी नहीं हो रही थी। इससे आगे जाते हैं तो लेफ्ट साइड पे आपके overseas prime one sector M है। सेक्टर एम में आपके चार मरला और आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं और सेक्टर एम का पार्शल पार्ट अभी ब्राउन किया गया है और पार्शल पार्ट ऐसा है जिसकी अभी तक सोसाइटी की तरफ से बिल्कुल जो ब्राउनिंग का काम है वो भी नहीं किया गया। It means कि वहाँ पर अभी तक लैंड की लिटिगेशन जो है वो मौजूद है। अगर हम राइट साइड की बात करें तो राइट साइड पे जो पहला रोड आपको नज़र आ रहा है या पहली स्ट्रीट नज़र आ रही है, इस स्ट्रीट पे जितने प्लॉट्स हैं ये वन कनाल के हैं। ये overseas prime one sector G है। इन प्लॉट्स पे सोसाइटी की तरफ से विलास कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं और इसके पीछे जितने प्लॉट्स हैं वो सारे के सारे दस मरला के प्लॉट्स हैं। प्राइम वन में जो सबसे पहले सेक्टर डेवलप हुआ था या सबसे तेज़ी से डेवलप हुआ था, उस सेक्टर का नाम था सेक्टर जी। और सेक्टर जी के अंदर जितने भी प्लॉट हैं सारे प्लॉट मोस्टली दस मरला के हैं, मासिवाय कुछ प्लॉट्स के जो मेन बुलेवर्ड पे आते हैं। बाकी तमाम प्लॉट्स को सोसाइटी ने फर्स्ट प्रायोरिटी पे उनको डेवलप किया था, तो तमाम के तमाम प्लॉट डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। इनमें किसी किस्म के कोई इश्यूज़ नहीं है किसी प्लॉट के हवाले से। ये जो आपको रोड नज़र आ रहा है बेसिकली ये Sector H और सेक्टर जी को डिवाइड करता है और ये रोड आगे जाके एक्सेस टू रोड, जहाँ से आप Overseas East को एक्सेस लेते हैं, chakri road के रास्ते ही उसको कनेक्ट करता है। मेन जो रोड है जो बेसिकली 400ft road से या इंटरचेंज से एक्सेस लें तो जिस पॉइंट पे आके आप Overseas East की तरफ जाते हैं एज ऑफ टुडे, या chakri road से आएँ तो अगर आप Overseas East की तरफ जाना चाहें एज ऑफ टुडे तो आपको ये वाला रास्ता इस्तेमाल करना पड़ता है। इस रोड की जो विड्थ है वो है हंड्रेड फीट और इस रोड को रिसेंटली कारपेट भी किया गया है और इस पर तीन हेलीपैड भी बनाए गए हैं। अब रिसेंटली जो डी एच ए नाइन की जो एजेंट जनरल है उन्होंने साइट का विजिट करना था, तो सोसाइटी ने उनके प्रॉपरली यहाँ पे उनके हेलीपैड की हेलीकॉप्टर की लैंडिंग के लिए प्रॉपर हेलीपैड तैयार किए हैं ताकि यहीं से वो एरियल विजिट कर सकें डी एच ए नाइन की लैंड का, जो capital smart city की तरफ से डी एच ए नाइन को या D H A defence housing authority को ट्वेंटी थाउजेंड कनाल लैंड जो ट्रांसफ़र की गई है उस साइट के हवाले से, जिसको डिज़ाइन जो capital smart city के डिज़ाइनर हैं सुरबाना जरोंग वही कर रहे हैं, डेवलप capital smart city के डेवलपर एच आर एल वही डेवलप कर रहे हैं और डेफिनेटली उसकी सेल परचेज जो होगी वो डी एच ए नाइन के अपने पास होगी। लेकिन capital smart city और डी एच ए नाइन आमतौर पर जे वी के पहले बातें होती थी कि जॉइंट वेंचर करने जा रहे हैं, लेकिन नहीं, अब capital smart city D H A nine को अपने मोटरवे से एक्सेस देगा। डी एच ए नाइन जो है अपने वो साइट पे प्रॉपर डेवलपमेंट जो है वो एच आर एल से करवाएगा एंड बाकी जितने मामला होंगे वो सारे के सारे एच आर एल की तरफ से देखे जाएंगे। तो बेसिकली वो एच आर एल का ही सब प्रोजेक्ट बन जाता है, बस डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी का नाम है, क्योंकि डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी को पाकिस्तान में महारत हासिल है। किसी भी किस्म का एन ओ सी हो, किसी भी किस्म का कोई लीगल मसला हो, तो डी एच ए के पास ये ख़ास पावर्स हैं कि वो तमाम मसले मसाइल हल करवा लेते हैं। तो महज़ बीस हज़ार कनाल ज़मीन दे के capital smart city ने मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा एडवांटेज लिया है कि फ्यूचर में अगर यहाँ पे कोई भी किसी किस्म के मसले मसाइल जो लीगल होंगे उनके लिए डी एच ए नाइन को उन्होंने एक साथ एडजस्टेंट प्रोजेक्ट में बिल्कुल अकोमोडेट किया है ताकि फ्यूचर में किसी तरह के कोई मसले मसाइल देखने में ना आए। Overseas East की अगर बात करें तो Overseas East के तमाम ब्लॉक डेवलप्ड हैं, तमाम सेक्टर्स डेवलप्ड हैं, पोजेशनेबल हैं। इनमें सिर्फ सेक्टर जी का पार्शियल पार्ट है जो नॉन डेवलप्ड है, इसके साथ साथ कुछ पार्शियल पार्ट Sector H का है जो नॉन डेवलप्ड है, बाकी तमाम एरिया मुकम्मल है। इस वक्त स्क्रीन पे आप Golf Course देख रहे हैं, ये eighteen hole P G A standard golf course है, डिजाइंड बाय पीटर हैराडाइन। और इस Golf Course में नाइन होल्स पे इस वक्त जो काम है वो मुकम्मल हो चुका है। उसमें बस अभी लास्ट काम जो रहता है वो है ग्रास की इंस्टॉलेशन, अभी तक उसका आगाज़ नहीं किया गया। उसके लिए कुछ सैम्पलिंग जो है वो की गई है Golf Course में, बिल्कुल जो Golf Course फैसिलिटेशन सेंटर है उसके सामने, लेकिन उसके अलावा यहाँ पे कोई काम नहीं किया गया। ये रास्ते में आपको वाटर बॉडी नज़र आ रही है जो बेसिकली overseas prime और ये Overseas East वाली साइड को डिवाइड कर रही है। इस वाटर बॉडी का नाम है सिल रिवर, जो चहान डैम के आगे से जिसका फ्लो है, चहान डैम का जो फ्लो होता है वो यहाँ पर गिरता है। और इस सिल रिवर की खास बात यह है कि ये सोसाइटी के नहीं, इस सिल रिवर के ऊपर तीन ब्रिजेस कंस्ट्रक्ट किए हैं। अब तीन ब्रिजेस जो हैं उनमें मिनिमम जो आपकी लेंथ बनती है ब्रिज की वो साढ़े चार सौ फीट बनती है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा ले सकते हैं कि capital smart city के डेवलपमेंट का स्टैंडर्ड क्या है। Capital smart city जो, जो कि अठारह दो हज़ार अठारह में प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था, आज दो हज़ार तेईस में अगर आप साइट विजिट करते हैं तो आपको एटलीस्ट कम से कम यहाँ पे पच्चीस से तीस हज़ार प्लॉट जो हैं वो डेवलप्ड और पोजेशनेबल मिलते हैं। This is capital smart city. So this was today. अगर आपको capital smart city Lahore smart city booking वाले कुछ मालूमात चाहिए हो तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।